खमा गणिसा, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर। तो आज मैं आपको आंवले और हरी मिर्ची का अचार बनाकर बताऊंगी। अभी सर्दियां आ गई है तो सर्दियों में बहुत ही अच्छे आंवले आने लग गए हैं और यह हमारे शरीर के लिए भी बहुत अच्छे होते हैं। तो आज हम आंवला हरी मिर्ची का अचार बना रहे हैं। तो यहाँ पर मैंने करीब दस आंवले लिए हैं और छः सात हरी मिर्ची ली। यह ज़्यादा तीखी मिर्ची नहीं है, आप मिर्ची कम भी ले सकते हैं या बराबर भी ले सकते हैं, जैसी आपकी इच्छा उतना आप ले सकते हैं। तो आंवलों को हम उबालेंगे, तो हम यहाँ पर पानी में नहीं उबालेंगे, जो इडली पॉट होता है उसके अंदर हम भाप में इसे पकाएंगे, जिससे कि इसके जो पौष्टिक विटामिन वगैरह हैं वो इसी के अंदर रहें। पानी में उबालने से वो सब निकल जाते हैं। तो गैस को तेज़ रखा है और लगभग सात से आठ मिनट में ही यह देखिए यह उबल गए हैं, यानी कि भाप में पक गए। इसके ऊपर इस तरह से लाइनिंग दिखने लग गई है, क्रैक आने लग गए हैं। अब हम इसे थोड़ा ठंडा करेंगे और ठंडा करने के बाद हम इसमें से इसके जो बीज है वो निकाल कर एक साफ कपड़े पर इसे लगभग एक से डेढ़ घंटे के लिए छाया में सुखा देंगे, जिससे कि इसके अंदर जो एक्स्ट्रा पानी होता है, हालांकि हमने इसे भाप में पकाया लेकिन इसके ऊपर जो क्रैक्स आते हैं उसके अंदर पानी चला जाता है, वो पानी हम सुखा लेंगे। और यहाँ पर करीब दो कटोरी के करीब तेल गरम कर दिया। इसके अंदर थोड़ा सा जीरा डाला है ताकि ध्यान रहे जीरा बिल्कुल काला पड़ने लग जाए तब हम गैस को बंद कर देंगे और तेल को बिल्कुल ठंडा करेंगे। ठंडा होने के बाद ही हम इसे अचार में डालेंगे। तो एक चम्मच मैंने राई ली है और डेढ़ चम्मच जीरा लिया है, दो चम्मच के करीब मेथी दाना ली है और डेढ़ चम्मच के करीब सौंफ ली है और दो चम्मच हमने रायड़े की दाल ली। कई लोग पूछते हैं यह क्या होता है। यह पीली जो बड़ी वाली सरसों होती उसका दलिया होता है, यानी सरसों के दो भाग किए हुए होते हैं। हमारे यहाँ पर इसको रायड़े की दाल बोलते हैं। और आधा चम्मच कलौंजी ली है और हींग ली है। यह सारे मसाले हमें चाहिए अचार के लिए। तो यहाँ पर हम जो राई है, जीरा है, मेथी है, सौंफ है, इसे हल्का भुनेंगे और सरसों की दलिया और कलौंजी को हमें नहीं भूनना है। तो गैस लगाकर मैंने कढ़ाई रखी है और बिल्कुल धीमी आंच पर हम इसे भुनेंगे। इसके अंदर हम मेथी, सौंफ, जीरा और जो राई है वो डालेंगे और धीमी आंच पर ही हम इसे भुनेंगे। ज़्यादा नहीं भुनना है, सिर्फ दो मिनट में यह धीमी आंच पर भुन जाता है। तो देखिए लगातार इसमें चम्मच चलाते रहें, जैसे जैसे यह भुनेगा राई वगैरह जो वो चटकनी शुरू हो जाएगी। तो आंच बिल्कुल धीमे रखना वरना मसाले जल जाएंगे। तो यहाँ पर सिर्फ दो मिनट के अंदर ही यह हमारे मसाले जो भुन गए हैं तो इसे हम एक बर्तन में निकाल कर ठंडा करेंगे। ठंडा होने के बाद ही हम इसे दरदरा पीसेंगे। तो इसे हम ठंडा होने देते हैं। अब हम इसे मिक्सी में डालेंगे। आप चाहे तो हमान दस्ते में इनको कूट भी सकते हैं, लेकिन मैं मिक्सी में कर रही हूँ। तो मिक्सी में हम इन्हें दरदरा करेंगे, पाउडर नहीं बनाएं। देखिए आप इस तरह का दरदरा करें।
तो अब हम बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पर देखिए, ये हमारे आंवले एकदम इनका पानी जो है एक्स्ट्रा पानी सूख गया है। एक बड़ा कटोरी और यह हरी मिर्ची है, इसे भी मैंने इस तरह से गोल गोल काट लिया और इसके बीज जो है वो निकाल लिया। आप चाहें तो लंबी भी रख सकते हैं। तो इसे अब हम एक साफ बर्तन में डालेंगे, आंवलों को डाल देंगे, हरी मिर्ची को भी डाल देंगे। अब हम जो बाकी मसाले हैं वो इसमें मिलाएंगे। तो जो हमने मिक्सी में दरदरा मसाला किया वो हम इसमें मिला लेंगे सबसे पहले। अब हम डालेंगे इसके अंदर सरसों का दलिया यानी कि रायड़े की दाल और कलौंजी। इसके बाद हम डालेंगे इसके अंदर आधा चम्मच हल्दी पाउडर। यहाँ पर मैं कश्मीरी लाल मिर्ची डाल रही हूँ, यह तीखी नहीं होती, कलर के लिए डाल रही हूँ, इससे कलर अच्छा आएगा। अगर आप ना चाहे तो ना डालें। और चौथा एक चम्मच हमने हींग पाउडर डाला है। अगर मिर्ची ज़्यादा तीखी हो तो आप यह ना डालें। यहाँ पर आधा चम्मच मैंने डाला है काला नमक और इसी के साथ डेढ़ चम्मच मैंने डाला है नमक। नमक आप अपने स्वाद अनुसार डालें, वैसे अचार में थोड़ा सा नमक तीखा ही होता है। तो पहले हम इन मसालों को सूखा वैसे ही आंवले और हरी मिर्ची के साथ मिला लेते हैं। हल्के हाथ से हम इसे मिलाते रहेंगे। यह अचार आप डालकर इसे रख सकते हैं, यह कई महीनों तक ख़राब नहीं होता है। तो पहले हम इसमें थोड़ा-थोड़ा करके तेल मिलाएंगे। इसमें मैं ज़्यादा तेल नहीं मिला रही हूँ क्योंकि यह अचार कम ही डाला है तो यह जल्दी ही ख़त्म हो जाएगा। लेकिन अगर आपको अचार लंबे समय तक रखना हो तो अचार आप डालकर उसके ऊपर तक तेल डाल दें। तेल को गर्म करके ठंडा करके फिर ऊपर से भी डाल सकते हैं। ऊपर तक तेल रहेगा तो यह ख़राब नहीं होगा। यहाँ पर मुझे हल्दी पाउडर थोड़ा कम लगा तो मैंने आधा चम्मच और डाला, यानी कि पूरे अचार में मैंने एक चम्मच हल्दी पाउडर डाला है और एक चम्मच ही कश्मीरी लाल मिर्ची भी डाली है। तो अब हमने इसे अच्छी तरह से मिला लिया है। यह दूसरे दिन की क्लिप है। तो यहाँ पर ये देखिए इसकी रंगत कितनी बढ़िया हो गई है। अब मैं इसे किसी कांच की बन्नी में डालकर दो से तीन दिन धूप में रखूँगी और फिर यह अचार खाने लायक हो जाएगा। अगर आपको ये लंबे समय तक रखना है तो जैसे मैंने कहा ऊपर तक तेल डालें, वरना ज़्यादा तेल की ज़रूरत नहीं रहे। इसे मिलाते रहें दो तीन दिन।